सो यहाँ पे आज हम आपके लिए जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट One Liners लेके आए हैं। ये क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे for ACC 131 and 132। अगर आपने अभी तक ACC 131 के लिए प्रिपरेशन शुरू नहीं करी है तो अब भी आप अगर प्रिपरेशन शुरू करते हैं तो दो महीने का टाइम आपके पास बचा है, दो महीने से भी इनफैक्ट कम टाइम बचा है, तो यहाँ से आप अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट कर सकते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए ये रहने वाली है और यहाँ से Sure Shot आपको क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे for ACC 131 and 132। ठीक है, तो हमारा आज का आज पहला क्वेश्चन रहेगा, which catalyst is used for the synthesis of vanaspati ghee. तो यहाँ पे हमें क्या पूछा गया है कि वनस्पति घी की प्रिपरेशन के लिए किस कैटलिस्ट का यूज करा जाता है। फर्स्टली वनस्पति घी कौन सा होता है, जिसे हम वेजिटेबल घी भी कहते हैं, जिसे हम डालडा घी भी कहते हैं। ठीक है, अब ये घी कैसे प्रिपेयर किया जाता है ये आपको नोट कर लेना है। ये प्रिपे-, अ, घी प्रिपेयर किया जाता है हाइड्रोजनेशन प्रोसेस से। ठीक है, वनस्पति घी प्रिपेयर किया जाता है हाइड्रोजनेशन प्रोसेस से। इसके अलावा इसकी प्रिपरेशन के लिए एक कैटलिस्ट का यूज़ किया जाता है, that is निकल। अब कैटलिस्ट क्या करता है, कैटलिस्ट रिएक्शन में या तो रिएक्शन को बढ़ाता है या रिएक्शन को कम करता है, मतलब रेट ऑफ रिएक्शन को इन्फ्लुएंस करता है, अल्टर करता है। ठीक है, अ, जो रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाता है उसे पॉजिटिव कैटलिस्ट कहते हैं, जो रेट ऑफ रिएक्शन को कम करता है उसे हम नेगेटिव कैटलिस्ट कहते हैं। तो हमारे पास निकल एक पॉजिटिव कैटलिस्ट है जो कि रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाता है और वनस्पति घी की प्रिपरेशन के लिए निकल का यूज़ करा जाता है और साथ में निकल को, निकल की प्रिपरेशन हाइड्रोजनेशन प्रोसेस से करी जाती है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which catalyst is used for the synthesis of sulphuric acid by contact process. Sulphuric acid की प्रिपरेशन के लिए किस कैटलिस्ट का यूज़ किया जाता है। फर्स्टली इसकी प्रिपरेशन को हम कॉन्टैक्ट प्रोसेस कहते हैं और कौन सा कैटलिस्ट यूज़ किया जाता है, that is vanadium pentoxide. अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, वी टू ओ फाइव। ठीक है, फर्स्टली, अ, सल्फ्यूरिक एसिड प्रिपेयर किया जाता है कॉन्टैक्ट प्रोसेस से और वेनेडियम पेंटॉक्साइड एक हमारे पास सेम एक पॉजिटिव कैटलिस्ट होता है। ये क्या करता है, इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन करता है सल्फ्यूरिक एसिड की। ठीक है ना, अ, जब ज़्यादा लेवल पे सल्फ्यूरिक एसिड को प्रिपेयर करना हो तो उसके लिए, अ, वेनेडियम पेंटॉक्साइड का यूज़ करा जाता है for the preparation of sulphuric acid. Okay, next one is radium is extracted from which ore. तो रेडियम कौन सी ओर में से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, तो इसका आंसर है pitch blende ore. Pitch blende ore से क्या किया जाता है, रेडियम को एक्सट्रैक्ट करा जाता है। अब इसमें से और क्या आपको क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि जनरली पूछा, पूछा जाता है, रेडियम को डिस्कवर किसने करा था। देखो रेडियम हमारे पास एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, जिस तरह से यूरेनियम एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है उसी तरह से हमारे पास रेडियम भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। अब पिच ब्लेंड ओर जो है ये भी सेम टाइप ऑफ यूरेनियम की ओर की तरह है। ठीक है, अब रेडियम को डिस्कवर किसने करा था, डिस्कवर करा था मैरी एंड पैरी क्यूरी, दो पर्सन थे, अ, जो कि फ्रेंच केमिस्ट थे दोनों। इन्होंने क्या करा था, रेडियम को डिस्कवर करा था इन 1893 में। ठीक है, और radium is a radioactive element.
तो यहाँ से आपके तीन चार क्वेश्चन यहीं से निकल जाते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which agent is as seed in artificial rain. यहाँ पे हमें क्या पूछा गया है कि आर्टिफिशियली एसिड रेन के लिए, ठीक है, आर्टिफिशियल एसिड रेन के लिए किस एजेंट का यूज करा जाता है। दैट इज इसका सही आंसर क्या रहेगा, एज ए सीड कौन वर्क करता है, सिल्वर आयोडाइड वर्क करता है। इसमें एक्चुअली करा क्या जाता है, जब भी आर्टिफिशियल एसिड रेन के लिए क्या किया जाता है, सिल्वर आयोडाइड की स्प्रे करी जाती है एटमॉस्फेयर में, किसके द्वारा, एयरप्लेन्स ड्रोन्स द्वारा इसकी स्प्रे करी, कर, करवाई जाती है, सो दैट यहाँ पे एसिड रेन की फॉर्मेशन होती है। और एसिड रेन वाटर सिस्टम के लिए बहुत मतलब वाटर में एक्वेटिक लाइफ जितनी भी रहती है, फिश एम्फीबियंस आ गए, एक्वेटिक जितने भी एनिमल्स हैं उनके लिए बहुत ही टॉक्सिक है, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, power of lens is measured in. Power of lens किसमें मेजर करी जाती है, ठीक है। या फिर आपको ये पूछा जा सकता है कि SI unit of power of lens, तो इसका सही आंसर क्या रहेगा, डायप्टर, ठीक है। अब डायप्टर होता क्या है कि लाइट रे कितनी कन्वर्ज कर रही है, कितनी डाइवर्ज कर रही है, ठीक है, उसको मेजर करा जाता है किसमें, डायप्टर में। फर्स्टली डायप्टर इक्वल होता है वन अपॉन फोकल लेंथ के, मतलब एक दूसरे का इनका इन्वर्स रिलेशन रहता है, ठीक है। अब फोकल लेंथ होती क्या है, लेंस के सेंटर से लेके फोकस पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसे हम फोकल लेंथ कहते हैं, इन सिंपल वर्ड्स, ठीक है। इसके साथ ही कन्वेक्स लेंस, कन्वेक्स लेंस हमारे पास एक कन्वर्जिंग लेंस होता है जो कि लाइट रेज को कन्वर्ज करता है, उसकी हमेशा पॉजिटिव फोकल लेंथ होती है, ठीक है। और यहाँ पे देखो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों फोकल लेंथ दी गई हैं। इसके अलावा कनकेव लेंस, वो हमारे पास एक डाइवर्जिंग फोकल लेंस होता है जो लाइट रेज को डाइवर्ज करता है, दूर दूर लेके जाता है, और उनकी हमेशा नेगेटिव फोकल लेंथ होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या पूछा गया कि पावर ऑफ लेंस को किस में मेजर करा जाता है, तो इसको डायप्टर में मेजर करा जाता है। पावर ऑफ लेंस होती क्या है कि लाइट रेज लेंस द्वारा कितनी कन्वर्ज या डाइवर्ज करी जा रही है, दैट इज नोन एज, इसका सही आंसर रहेगा डायप्टर, ठीक है। तो यहाँ पे जो जितने भी क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, और बट अगर आप यहाँ पे विद स्ट्रैटेजी प्रिपरेशन करना चाहते हैं एंड यहाँ पे कंप्लीट आप सिलेबस को पढ़ना चाहते हैं, बिकॉज यूट्यूब पे मतलब उस तरह से चीज़ों को नहीं करवाया जा सकता, बट यहाँ पे डिटेल डिस्कशन करने के लिए आप हमारे कोर्स में इनरोल हो सकते हैं। इसमें अगर आप कोर्स में इनरोल होते हैं तो आपको क्या मिलेगा, आपको थ्योरीज मिलेगी, फुल पीडीएफ नोट्स मिलेंगे जो कि आपके हर एक सब्जेक्ट के रहेंगे, वहाँ से आप चीज़ों को ईजिली पढ़ सकते हैं। अगर आपके पास टाइम का इशू है देन भी आप थ्योरी से चीज़ों को पढ़ सकते हैं, बट बहुत सारी चीज़ें जो कि थ्योरी से समझ नहीं आती हैं तो उसके लिए आपकी रात को नौ से लेकर ग्यारह बजे तक लाइव क्लासेज रहेंगी, ठीक है। वहाँ पर आप टीचर की के साथ आपकी लाइव इंटरेक्शन रहेगी, आप अपने डाउट क्लियर्स कर सकते हो, और साथ ही में वी कैंडिडेट्स के लिए अलग से भी क्लासेज रहेंगी। सर्विस कैंडिडेट्स को टाइम की दिक्कत रहती है, तो उसी, उसी को ध्यान में रखते हुए रात को 9 से 11 तक आपकी जो Live Classes रहने वाली हैं। इसके अलावा Live Classes अगर आप अटेंड नहीं कर पा रहे हैं तो फिर भी आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, because आपको Live Classes की Recodings ACC Deffence Academy की एप्लीकेशन पे मिल जाएंगी। तो इसलिए आप प्ले स्टोर से आके ACC Deffence Academy की एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं और कोर्स में इनरोल हो सकते हैं, ठीक है। इसके साथ आपको मॉक, मॉक टेस्ट आपके लिए जाएंगे, मंथली एंड वीकली लिए जाएंगे, साथ में MCQs भी सॉल्व करवाए जाएंगे, मॉक टेस्ट, मतलब हर तरह से आपको यहाँ पे एक पर्सनल गाइडेंस भी प्रोवाइड करी जाएगी, ठीक है। तो एज you know कि यहाँ पे अब आपकी, अ, एग्ज़ाम डेट प्रीपोन हो चुकी है, तो आपका एग्ज़ाम 5 जुलाई 2024 को है। तो आपके पास ओनली एंड ओनली 2 महीने से भी कम टाइम बचा हुआ है। तो भाई सीरियस एफर्ट लगाइए और यहाँ पे आप प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। तो इस सिंपली किसी भी क्यूरी के लिए, कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन जानने के लिए, कोई भी डिटेल लेने के लिए, अ, कोर्स में इनरोल होने के लिए या बुकलेट्स ऑर्डर करने के लिए, जो कि न्यूली सिलेबस पे जो बुक्स रहेंगी और, अ, विद इन 3 या 4 डेज़ में आपके एड्रेस पे पोस्ट भी करी जाएंगी अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, हमें व्हाट्सएप करना है 8120745966 पे, ठीक है। हम यहाँ पे वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। Important question is solder is an alloy of, solder किसका एलॉय है? फर्स्टली सोल्डर क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। अ, सोल्डर इसका एलॉय है, बट अब एलॉय क्या होता है, चलो सोल्डर की बात करते हैं। फर्स्टली एलॉय क्या होता है? एलॉय हमारे पास एक ऐसा मेटल होता है जो कि दो या दो से ज़्यादा मेटल से मिलकर बना होता है, ठीक है। अब सोल्डर क्या है, ये, ये लेड और टिन से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। इसके अलावा ब्रास भी एक एलॉय होता है, वो बना होता है कॉपर और जिंक से, आप नोट कर सकते हैं। ब्रॉन्ज भी एक अलॉय है, अ, जो बना होता है कॉपर और टिन से, ठीक है। जर्मन सिल्वर भी एक एलॉय है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जर्मन सिल्वर कौन से 3 मेटल से बना होता है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में ये आपके लिए टास्क है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। यहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ सो-, सोल्डर्स आप इमेज में भी देख सकते हो। Next one is group 18 elements are known as. Group 18 के एलिमेंट्स को क्या कहा जाता है? फर्स्टली आपको पता होना चाहिए कि 18 के 18 जो ग्रुप पीरियोडिक टेबल में है, एटीन्थ ग्रुप जो पीरियोडिक टेबल में है, उसमें कौन कौन से एलिमेंट्स हैं? Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सारी गैसेज जो हैं ये ग्रुप 18 में हैं। अब इनको जीरो ग्रुप क्यों कहा जाता है? फर्स्टली इनको कहा जाता है जीरो ग्रुप भी कहा जाता है और इनर्ट गैसेस ग्रुप भी कहा जाता है, ठीक है। अब <coughs> इनको जीरो ग्रुप इसलिए कहा जाता है because इस, इनमें आउटर मोस्ट शेल्स फिल होती हैं, मतलब इनको, अ, किसी भी इलेक्ट्रॉन की ना तो ज़रूरत होती है और ना ही ये किसी को इलेक्ट्रॉन्स देना चाहते हैं, ठीक है। इसलिए ये एक स्टेबल एलिमेंट्स होते हैं, स्टेबल गैसेज होती हैं, इन, इनको किसी की भी ज़रूरत नहीं होती, इसलिए इनको जीरो ग्रुप एलिमेंट्स कहा जाता है। इसके साथ ही इनर्ट गैसेज इसलिए कहा जाता है because ये किसी के साथ भी रिएक्शन शो नहीं करती। यही रीज़न होता है because tendency इनकी ना तो गेन करने की होती है, ठीक है, और ना ही इनकी लूज करने की होती है इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, इसलिए ये इनर्ट गैसेज होती हैं, मतलब इनको किसी से भी मतलब नहीं होता, ये स्टेबल एलिमेंट्स होते हैं। बट इनमें एक एक्सेप्शन होता है जो कि बड़ी बार पेपर में पूछा जाता है, that is xenon. Xenon जो गैस है, यहाँ पे देखो इमेज में भी शो हो रहा है, जो लास्ट गैस है यहाँ पे जीनॉन एक गैस है जो कि एक एक्सेप्शन केस माना जाता है ग्रुप 18 में, जो कि बहुत सारे सब्सटेंस के साथ रिएक्ट करके डिफरेंट कंपाउंड्स ये फॉर्म करती है। तो अपने ग्रुप में ये थोड़ी सी अलग प्रॉपर्टी शो करती है, बट स्टिल यहाँ पे कंबाइनली हम क्या कहते हैं, ग्रुप 18 एलिमेंट्स को इनर्ट गैसेस कहा जाता है या जीरो ग्रुप एलिमेंट्स कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीरियोडिक टेबल में बार बार पूछा जाता है। Next one is which type of mirror is used by doctors to examine teeth, ear and nose. Doctors द्वारा या डेंटिस्ट द्वारा कौन सा मिरर यूज करा जाता है टीथ को चेक करने के लिए, ईयर को चेक करने के लिए एंड डॉक्टर्स द्वारा नोज को चेक करने के लिए कौन सा मिरर यूज करा जाता है? तो इसका आंसर है कनकेव मिरर। कनकेव मिरर का यूज करा जाता है, ठीक है। और कनकेव मिरर हमारे पास एक कन्वर्जिंग मिरर है या डाइवर्जिंग मिरर है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, सो that यहाँ पे आप अपना भी यहाँ पे थोड़ा सा माइंड यूज करें, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The impurities present in an ore is known as. किसी भी ओर में जो इम्प्योरिटीज होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो उसे गाज कहा जाता है, ठीक है। अब इसके साथ ही कॉपर को, कॉपर जो हमारे पास एक मेटल है, कहाँ से ऑब्टेन करी जाती है? कॉपर पायराइट ओर में से ऑब्टेन करी जाती है, जो कि पेपर में पूछा जाता है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि हेमेटाइट ओर जो होती है उससे क्या एक्सट्रैक्ट करा जाता है, कौन सा मेटल एक्सट्रैक्ट करा जाता है, ये भी आपके लिए टास्क है, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। आता है तो well and good, otherwise Google करके देखो, सो that यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें याद रहें, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which metal is known as the metal of future? Metal of future किसे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेटल ऑफ फ्यूचर टिटेनियम को कहा जाता है। अब ये एक हमारे पास एक मेटल होता है और इसे मेटल ऑफ फ्यूचर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? Because as compare to steel, copper, iron ये ज़्यादा एफिशिएंट और ज़्यादा यूजफुल माना जाता है। इन सारे जो इम्पोर्टेंट एंड एफिशिएंट हमारे पास मेटल्स हैं, इनसे भी ज़्यादा एफिशिएंट माना जाता है टिटेनियम को, ठीक है। और टिटेनियम की आज के दौर में, आज के मॉडर्न सोसाइटी में इसका यूज़ बढ़ रहा है, ठीक है। ये हमारे पास एक लाइट मेटल होता है, स्ट्रांग मेटल होता है और क्रोजन रेजिस्टेंट होता है, मतलब इसको इजीली क्रोजन इफेक्ट नहीं करती, ठीक है। इसके साथ ही इसके यूजेस कहाँ पे होते हैं? बिल्डिंग इंडस्ट्री में इसका यूज़ करा जाता है। इसका स्पोर्ट्स के बहुत सारे गुड्स बनाने के लिए, स्पोर्ट्स का सामान मैन्युफैक्चर करने के लिए इसका यूज़ करा जाता है। इसके साथ ही सर्जिकल प्रोसीजर्स में भी इसका यूज़ करा जाता है टिटेनियम का। Next question is the H O H bond angle in a water molecule. Water molecule में uh, जो बॉन्ड एंगल फॉर्म होता है, एच ओ एच के बीच में जो बॉन्ड एंगल फॉर्म होता है वो कितने डिग्री होता है, ये आपको पूछा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, वाटर में से ये क्वेश्चन आता ही आता है। यहाँ बॉन्ड एंगल आएगा या बॉन्ड लेंथ आएगा। तो यहाँ पे बॉन्ड एंगल कितना होता है, one hundred four point four five degree, ठीक है, ये आपको याद रखना है। H O H bond angle कितना होता है, one hundred four point four five degree. इसके साथ ही नेक्स्ट सेम क्वेश्चन है एक तरह से, द बॉन्ड लेंथ. अब यहाँ पे बॉन्ड लेंथ पूछी गई है किसकी, ओ एच की, ठीक है।
तो इसकी बॉन्ड लेंथ कितनी होती है? इसकी होती है 95.84 पिकोमीटर तक इसकी बॉन्ड लेंथ होती है। किसकी? ओ एच की 95.84 पिकोमीटर। इसको याद कर लेना है आपको। Next one is urea contains how much percentage of nitrogen. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। यूरिया में कितनी परसेंट ऑफ नाइट्रोजन होती है? ठीक है, तो यूरिया में हमारे पास फर्स्टली यूरिया प्रिपेयर किसने करा था ये भी पूछा जाता है। फ्रेडरिच वोहलर ने यूरिया को प्रिपेयर करा था, ठीक है, केमिस्ट थे एक। और यूरिया में परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन होती है नाइन्टी सॉरी फोर्टी सिक्स परसेंट, ठीक है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि अमोनियम सल्फेट जिसको एज ए फर्टिलाइजर यूज़ करा जाता है उसमें कितनी परसेंट ऑफ नाइट्रोजन होती है, और अमोनियम क्लोराइड उसमें कितनी परसेंट ऑफ नाइट्रोजन होती है। ये आपके लिए टास्क रहा, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके अलावा स्ट्रक्चर ऑफ यूरिया आपको पता होना चाहिए, बिकॉज ये आपका अलग से टॉपिक है अगर आप सिलेबस में देखोगे तो, ठीक है। फर्टिलाइजर्स में से urea is the most important, तो फर्टिलाइजर एक टॉपिक है तो उसके अंडर ये पूछा जाता है ये, ठीक है, क्योंकि यूरिया सबसे इंपॉर्टेंट है। अब इसका स्ट्रक्चर <coughs> किस तरह से रहता है, देखो इसमें N H two single bond C single bond N H two और डबल बॉन्ड ओ होता है, ठीक है। तो आपको क्या बताना है, मैं स्ट्रक्चर भी बता चुका हूँ, तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि यूरिया का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है। Okay, next one is the audible range of sound for humans is. Humans की ऑडिबल रेंज कितनी होती है साउंड की, मतलब वो कितनी साउंड से, मतलब कितनी कम से लेके ज़्यादा तक कितनी साउंड को वो सुन सकते हैं प्रॉपरली। तो <coughs> इसका सही आंसर रहेगा twenty hertz to twenty thousand hertz, ठीक है, या twenty hertz to twenty kilo hertz भी आप बोल सकते हो, ठीक है, दोनों एक ही बात है ये। तो यहाँ पे ह्यूमन बींग्स के लिए twenty hertz to twenty thousand hertz तक रहता है, बट एनिमल्स ऐसे हमारे पास एलिफेंट आ गया तो ये इससे कम साउंड भी सुन सकते हैं, और बैट वगैरह कुछ बर्ड्स हैं जो ह्यूमन से ज़्यादा साउंड को भी इजीली सुन सकते हैं। तो ज़्यादा साउंड जो ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ज़्यादा साउंड होती है उसे अल्ट्रा साउंड कहा जाता है, और ट्वेंटी हर्ट्ज से कम जो साउंड होती है उसे इंफ्रा साउंड कहा जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको याद रखना है। तो यहीं से आपके तीन से चार क्वेश्चन निकल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपके चार पाँच क्वेश्चंस या तीन से चार क्वेश्चंस इसी क्वेश्चन में निकल रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि एक तो आपको ऑडिबल रेंज निकल रहा है, उसके बाद अल्ट्रासाउंड किसे कहा जाता है, इंफ्रासाउंड किसे कहा जाता है, और एनिमल्स कम साउंड सुन सकते हैं ह्यूमन से, एंड बर्ड्स कितने सुन सकते हैं। तो यहाँ से आप इसको कंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपके पास फिफ्टी परसेंट का <clears throat> डिस्काउंट भी चल रहा है और ओनली दो मंथ से भी बहुत कम टाइम बचा हुआ है। तो 500 रैंकिंग में अगर आप आना चाहते हैं और यहाँ पे थोड़े से सीरियस एफर्ट्स आप लगाना चाहते हैं, क्योंकि बिकॉज ऐसा मौका आपको नहीं मिलेगा भाई, पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे, रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेंगी, डेली लाइव क्लासेस भी मिलेंगी, मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिलेंगे और एक प्रॉपर स्ट्रेटजी भी मिलेगी, और वीक कैंडिडेट्स को अलग से प्रिपरेशन के लिए यहाँ पे अलग से गाइडेंस भी प्रोवाइड करी जाएगी, ठीक है। और अगर आप बुकलेट्स ऑर्डर करना चाहते हैं तो देन आप बुकलेट्स ऑर्डर कर सकते हैं विद इन थ्री और फोर डेज़ में आपको बुक्स आपके एड्रेस पे मिल जाएंगे, ठीक है। सिंपली आपको क्या करना है, व्हाट्सएप करना है हमें eight one two zero seven four five nine double six. So so इन वीडियोज़ को, इन क्वेश्चंस को बार बार रिवाइज करते रहिए। फिर से मैं बता दूं कि ACC one three वन की हमारे पास न्यू डेट जो है five July two thousand twenty four को है। तो दो मंथ से भी कम टाइम बचा है, डोंट वेस्ट द टाइम, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच।